हेलो दोस्तों, क्या आप नया फ़ोन खरीदना चाहते हो और आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड है तो वीडियो देखते रहिए, मैं आपको कुछ फ़ोन बताऊंगा जो कि ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर आते हैं और इससे भी फ़ोन्स बहुत ही अच्छे होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बात करते हैं फिफ्थ फ़ोन से। तो फ़ोन आता है रेडमी की तरफ से और फ़ोन का नाम है Redmi Note nine Pro Max। Phone की अगर बात की जाए तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंचेस का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ पंच होल डिस्प्ले आता है, जो कि ट्वेंटी एच नाइन के एस्पेक्ट रेशियो के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। और इस फ़ोन में आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। आगे बात की जाए इस फ़ोन की पावर की, तो इस फ़ोन में आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी चिपसेट आता है, जो कि टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और एट नैनोमीटर प्रोसेस टेक्नोलॉजी के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। बात की जाए परफॉर्मेंस की, तो इस चिपसेट से आप बढ़िया परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो। वही भी बात की जाए रैम एंड स्टोरेज ऑप्शंस की, तो इस फ़ोन में आपको छः आठ जी बी रैम ऑप्शन के साथ चौंसठ एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज देखने को मिलता है। और इस फ़ोन में आपको U F S two point one storage आता है, जो कि एक फास्ट स्टोरेज है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। बात की जाए इस फ़ोन की कैमरास की, तो इस फ़ोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप आता है, जिसमें आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर के साथ एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का डेप्थ और फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस आता है और साथ में एलईडी फ्लैश भी आ जाएगा। बात की जाए फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस फ़ोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर आता है। और वही भी बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की, तो इस फ़ोन के फ्रंट और बैक दोनों साइड में आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। आगे बात की जाए इस फ़ोन की फ्रंट कैमरा की, तो फ्रंट में आपको पंच होल में सेल्फी कैमरा आता है, जिसका रेजोल्यूशन थर्टी टू मेगापिक्सल रखा गया है। बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉइड टेन का अपडेट देखने को मिल जाएगा और साथ में मी आई का कस्टम रोम भी आता है। वहीं पे बात की जाए सिम कार्ड स्लॉट की, तो इस फ़ोन में आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट आता है, मतलब आप एक ही टाइम पे दो सिम कार्ड और एक माइक्रो एस डी कार्ड आराम से चला सकते हो, जो कि एक अच्छी बात है। वहीं पे बात की जाए आगे इस फ़ोन की बैटरी की, तो इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है और साथ में थर्टी थ्री वाट का सुपर फास्ट चार्जर भी देखने को मिलता है, जो कि आपकी बैटरी को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। फाइनली बात की जाए इस फ़ोन की प्राइसिंग की, तो इस फ़ोन की प्राइसिंग सेवनटीन थाउजेंड से शुरू होती है और सेवनटीन थाउजेंड में आपको छः जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी का वेरिएंट देखने को मिल जाता है। तो अगर आप रेडमी की तरफ से कोई फ़ोन ढूंढ रहे हो बेहतरीन, तो ये फ़ोन आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं हम हमारे नेक्स्ट फ़ोन के बारे में। अगर आपको फ्रंट और रेयर दोनों कैमरा बेटर चाहिए तो, तो फ़ोन का नाम है रियलमी सिक्स प्रो। फ़ोन की अगर बात की जाए तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ डिस्प्ले आता है, जो कि नाइन्टी हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। बात की जाए प्रोटेक्शन की, तो इस फ़ोन में आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। आगे बात की जाए इस फ़ोन की पावर की, तो इस फ़ोन में आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी चिपसेट आता है, जो कि टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और एट नैनोमीटर प्रोसेस टेक्नोलॉजी के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। वही भी बात की जाए आगे रैम एंड स्टोरेज ऑप्शंस की, तो इस फ़ोन में आपको छः आठ जी बी रैम ऑप्शन के साथ चौंसठ एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज देखने को मिलता है और इस फ़ोन में भी आपको U F S two point one storage आता है, जो कि एक अच्छी बात है। बात की जाए इस फ़ोन की कैमरा की, जो कि इसका एक हाईलाइटिंग पॉइंट है, तो इस फ़ोन में आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर के साथ एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, ट्वेल्व मेगापिक्सल का टेलीफोटो और टू मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस आता है और साथ में एलईडी फ्लैश भी आ जाएगा। बात की जाए फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस फ़ोन में भी आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर आता है। और वही पे बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की तो इस फ़ोन के फ्रंट और बैक दोनों साइड में आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। वहीं पे बात की जाए आगे इस फ़ोन की फ्रंट कैमरा की तो फ्रंट में आपको dual punch hole selfie camera देखने को मिलता है, जिसमें आपको 16 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर के साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाता है। वही भी बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉइड टेन के अपडेट के साथ रियलमी आई का कस्टम रोम भी देखने को मिल जाता है। बात की जाए सिम कार्ड स्लॉट की तो इस फ़ोन में भी आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। बात की जाए बैटरी की तो इस फ़ोन में आपको फोर्टी थ्री हंड्रेड एम की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है और साथ में थर्टी वाट का सुपर फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी बैटरी को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। फाइनली बात की जाए इस फ़ोन की प्राइसिंग की तो इस फ़ोन की प्राइसिंग एटीन थाउजेंड से शुरू होती है और एटीन थाउजेंड में आपको छः जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी का वेरिएंट देखने को मिल जाता है। तो अगर आप फ़ोन ढूंढ रहे हो और आपको फ्रंट और बैक दोनों साइड के कैमरा बेटर होने चाहिए तो ये फ़ोन आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं हम हमारे नेक्स्ट फ़ोन के बारे में, जो कि सैमसंग की तरफ से आता है और फ़ोन का नाम है Samsung Galaxy M thirty one S. Phone की अगर बात की जाए तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का फुल एच डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ ट्वेंटी एच टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिलता है और इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। आगे बात की जाए इस फ़ोन की पावर की, तो इस फ़ोन में आपको सैमसंग का खुद का Exynos nine six one one chipset आता है, जो कि टू पॉइंट थ्री गार्ड्स पे क्लॉक्ड है और टेन नैनोमीटर प्रोसेस टेक्नोलॉजी के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। बात की जाए परफॉर्मेंस की, तो इस चिपसेट से आप ठीक ठाक परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो। वही भी बात की जाए रैम एंड स्टोरेज ऑप्शंस की, तो इस फ़ोन में आपको छः आठ जी बी रैम ऑप्शन के साथ one twenty eight G B का स्टोरेज देखने को मिलता है और इस फ़ोन में भी आपको U F S two point one storage देखने को मिल जाएगा। आगे बात की जाए कैमरास की, तो इस फ़ोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप आता है, जिसमें आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर के साथ ट्वेल्व मेगापिक्सल का ultra wide camera sensor, five megapixel का डेप्थ और फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस आता है और साथ में एलईडी फ्लैश भी आ जाएगा। बात की जाए फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस फ़ोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है और वही भी बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की, तो इस फ़ोन में आपको प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है और साथ में पीछे की साइड में ग्लास लाइक फिनिशिंग आ जाएगी। बात की जाए फ्रंट साइड की, तो फ्रंट में आपको पंच होल में सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जिसका रिजोल्यूशन थर्टी टू मेगापिक्सल रखा गया है। बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉइड टेन का अपडेट के साथ वन you आई का कस्टम रोम देखने को मिल जाएगा। वही भी बात की जाए सिम कार्ड स्लॉट की, तो इस फ़ोन में भी आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। बात की जाए बैटरी की, जो कि इसका एक हाईलाइटिंग पॉइंट है, तो इस फ़ोन में आपको छः हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है और साथ में ट्वेंटी फाइव वाट का सुपर फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी बैटरी को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। फाइनली बात की जाए प्राइसिंग की, तो इस फ़ोन की प्राइसिंग साढ़े उन्नीस हज़ार से शुरू होती है और इस फ़ोन में आपको छः जी बी रैम के साथ one twenty eight G B का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। तो अगर आप सैमसंग के फ़ैन हो और आपको सैमसंग की तरफ से कुछ फ़ोन चाहिए तो ये फ़ोन आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। इस फ़ोन में आपको बहुत बड़ी बैटरी दी गई है। अब हम बात कर लेते हैं हम हमारे नेक्स्ट फ़ोन के बारे में, जो कि रियलमी की तरफ से आता है और फ़ोन का नाम है रियलमी सेवन प्रो। फ़ोन की अगर बात की जाए तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट फोर इंचेस का Full H D plus resolution के साथ डिस्प्ले आता है, जो कि एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, जिसमें आपको कलर्स वगैरह बहुत ही अच्छे से दिख पाएंगे। बात की जाए प्रोटेक्शन की तो इस फ़ोन में आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री प्लस का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। आगे बात की जाए इस फ़ोन की पावर की तो इस फ़ोन में आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी चिपसेट आता है, जो कि टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और एट नैनोमीटर प्रोसेस टेक्नोलॉजी के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। बात की जाए परफॉर्मेंस की तो इस चिपसेट से आप बढ़िया परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो। वही भी बात की जाए रैम एंड स्टोरेज ऑप्शंस की तो इस फ़ोन में आपको छः आठ जी बी रैम ऑप्शन के साथ वन ट्वेंटी एट जी बी का फिक्स स्टोरेज देखने को मिलता है और इस फ़ोन में भी आपको U F S two point one storage आता है। बात की जाए आगे इस फ़ोन की कैमरास की तो इस फ़ोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप आता है, जिसमें आपको 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा सेंसर के साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा, 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस आता है। बात की जाए मेन कैमरा सेंसर की, जो कि एक सोनी की तरफ से आता है और जिसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी होने वाली है। बात की जाए बिल्ड क्वालिटी तो इस फ़ोन में आपको प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है और साथ में पीछे के साइड में ग्लास लाइक फिनिशिंग आ जाएगी। बात की जाए फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। फ्रंट साइड की अगर बात की जाए तो फ्रंट में आपको पंच होल में सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जिसका रिजोल्यूशन 32 मेगापिक्सल रखा गया है। वही भी बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की तो इस फोन में आपका एंड्रॉइड 10 के अपडेट के साथ रियलमी आई का कस्टम रोम देखने को मिल जाता है। बात की जाए आगे सिम कार्ड स्लॉट की तो इस फोन में आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। वही भी बात की जाए बैटरी की, जो कि इसका एक हाईलाइटिंग पॉइंट है, तो इस फोन में आपको पैंतालीस सौ एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है और साथ में इसमें आपको सिक्सटी फाइव वाट का सुपर फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी बैटरी को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। फाइनली बात की जाए इस फोन की प्राइसिंग की तो इस फोन की प्राइसिंग ट्वेंटी थाउजेंड से शुरू होती है और ट्वेंटी थाउजेंड में आपको छः जी बी रैम के साथ वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड है और आपको बेटर डिस्प्ले वाला फ़ोन चाहिए और आपको फास्ट चार्जिंग वाला भी फ़ोन चाहिए तो ये फ़ोन आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हो। तो अब हम बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट फ़ोन के बारे में, जो कि एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है और फ़ोन का नाम है पोको एक्स थ्री। फ़ोन की अगर बात की जाए तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंचेस का फुल एच डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ डिस्प्ले आता है, जो कि one twenty hertz high refresh rate के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। बात की जाए प्रोटेक्शन की तो इस फ़ोन में आपको गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। बात की जाए आगे इस फ़ोन की पावर की तो इस फ़ोन में आपको क्वालकॉम का Snapdragon seven thirty two G chipset आता है, जो कि टू पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और एट नैनोमीटर प्रोसेस टेक्नोलॉजी के साथ आपको ये देखने को मिल जाएगा। बात की जाए परफॉर्मेंस की तो इस चिपसेट से आप बेस्ट परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर। तो अगर आप गेमर हो और आपका गेम्स खेलना बहुत ज़्यादा पसंद है तो ये फ़ोन आप ज़रूर कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर ये आपको सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस दे पाएगा। बात की जाए रैम एंड स्टोरेज ऑप्शंस की तो इस फ़ोन में आपको छः आठ जी बी रैम ऑप्शन के साथ चौंसठ एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज देखने को मिलता है और इस फ़ोन में भी आपको U F S two point one storage आ जाएगा। बात की जाए आगे इस फ़ोन की रियर कैमरास की तो इस फ़ोन में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का मेन कैमरा सेंसर के साथ थर्टीन मेगा पिक्सल का अल्ट्रा, टू मेगा पिक्सल का डेप्थ और टू मेगा पिक्सल का मैक्रो लेंस आता है और साथ में एलईडी फ्लैश भी आ जाएगा। बात की जाए बिल्ड क्वालिटी की तो इस फोन में आपको प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है और साथ में पीछे की साइड में ग्लास लाइक फिनिशिंग आ जाएगी। वही भी बात की जाए फिंगरप्रिंट सेंसर की तो इस फोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। बात की जाए फ्रंट साइड की तो फ्रंट में आपको पंच होल में सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, जिसका रिजोल्यूशन 20 मेगापिक्सल रखा गया है। बात की जाए ऑपरेटिंग सिस्टम की तो इस फ़ोन में आपको एंड्रॉइड टेन का अपडेट देखने को मिल जाता है और साथ में मी आई का कस्टम रोम भी आ जाएगा। सिम कार्ड स्लॉट की अगर बात की जाए तो इस फ़ोन में आपको हाइब्रिड कार्ड स्लॉट आता है, मतलब आप एक टाइम पे दो सिम कार्ड चला सकते हो या एक सिम कार्ड और एक माइक्रो एसडी कार्ड लगा पाओगे। वहीं पे बात की जाए आगे इस फ़ोन की बैटरी की तो इस फ़ोन में आपको छः हज़ार एम एच की बहुत बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है और साथ में थर्टी थ्री वाट का सुपर फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी बैटरी को बहुत ही जल्दी चार्ज कर देगा। फाइनली बात की जाए इस फ़ोन की प्राइसिंग की तो इस फ़ोन की प्राइसिंग सेवनटीन थाउजेंड से शुरू होती है और सेवनटीन थाउजेंड में आपको छः जी बी रैम के साथ चौंसठ जी बी का वेरिएंट देखने को मिल जाता है। तो अगर आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड है और एक आप वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन देखना चाहते हो तो ये फ़ोन आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। तो ये थे कुछ फ़ोन जो कि ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर आते हैं और ये सभी फ़ोन्स अपने प्राइस के हिसाब से आपको बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दे पाएंगे। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए और चैनल को भी Subscribe कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks For Watching.